दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज़ में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों अखिलेश यादव का तंज, चौकीदार ही नहीं ठोकीदार को भी हटाना है। जी हां दोस्तों, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को ठोकीदार की संज्ञा दी है। अखिलेश यादव ने एक चुनावी रैली में कहा है कि देश के चौकीदार के साथ साथ लोगों को यहां के ठोकीदार को भी हटाना चाहिए। गोरखपुर में महागठबंधन प्रत्याशी राम भुआन निषाद के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि यूपी में ठोको नीति चलाने वाले भी हैं। बताओ यहां पर शिक्षा मित्र ठुके हैं या नहीं? कोई भी बचा है जो ना ठुका हो? बताओ ठोका गया कि नहीं ठोका गया? इसीलिए हम चाहते हैं कि सिर्फ चौकीदार को ही नहीं ठोकीदार को भी हटाना चाहिए। रैली के दौरान अखिलेश यादव के मंच पर सीएम योगी आदित्यनाथ के हमशक्ल सुरेश ठाकुर अर्थात युद्ध भी मौजूद थे। चुनाव प्रचार के दौरान अखिलेश यादव ने नरेंद्र मोदी सरकार को हटाने का आह्वान कई बार कर चुके हैं। अब यूपी सरकार की ओर से भी हटाने की मांग दीर्घकालीन नीति की ओर से इशारा कर रही है। आपको बता दें कि अखिलेश यादव राज्य सरकार की कथित ठोको नीति पर हमले पर भी कर चुके हैं। अखिलेश यादव ने इस साल जनवरी में कहा था कि राज्य की पुलिस ठोको नीति पर चल रही है। अखिलेश यादव ने कहा था कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हर जगह अपने ठोको मतलब एनकाउंटर नीति की पैरवी करते हैं। अखिलेश यादव ने कहा कि इसकी वजह से आम जनता खौफ में है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी कई बार कह चुके हैं कि अगर कहीं अपराधी दिखे तो उसे ठोक दो। उत्तर प्रदेश की पुलिस हाल के कई साल में अपराधियों का एनकाउंटर करने का दावा किया है। राज्य सरकार का कहना है कि सरकार की इस नीति में अपराध पर लगान लगा है। उत्तर प्रदेश पुलिस की एक पॉलिसी पर भी यह विवाद हुआ था। मानवाधिकार संगठनों और गैर सरकारी संगठनों ने पुलिस पर गैर कानूनी तरीके से कथित अपराधों पर एनकाउंटर करने का आरोप लगाया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है बलबीर जाखड़ के बेटे का दावा, केजरीवाल को छह करोड़ देकर के पिता ने खरीदी पश्चिमी दिल्ली का टिकट। जी हां दोस्तों, दिल्ली के लोकसभा चुनाव के छठे चरण के मतदान से कुछ घंटे पहले ही सनसनीखेज खुलासा हुआ है कि सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी ने पश्चिमी दिल्ली संसदीय टिकट से बलवीर जाखड़ को उम्मीदवार बनाने के लिए उनसे करीबन छह करोड़ रुपए लिए थे। यह खुलासा किसी और ने नहीं बल्कि उनका खुद का बेटा उदय ने किया है। पश्चिमी दिल्ली समेत दिल्ली के सभी सात संसदीय सीटों पर आम चुनाव के छठे चरण की तरह रविवार को मतदान कराया जाना है। पश्चिमी दिल्ली में आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार बलबीर जाखड़ के बेटे ने उदय जाखड़ ने एक पीसी में दावा किया है कि उनका पिता ने करीबन तीन महीने से ही राजनीति में कदम रखा था। टिकट के लिए उन्होंने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को छह करोड़ दिए हैं। उदय जाखड़ ने अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी को चुनौती देते हुए कहा है कि वह यह साबित करे कि मेरे पिता पहले से आपका हिस्सा थे या नहीं।
अन्ना आंदोलन में जुड़े थे। मेरे पिता करीबन तीन महीने पहले राजनीति में आए, जबकि इससे पहले वह किसी संगठन या आंदोलन का हिस्सा नहीं थे। जाधव ने दावा किया है कि उनके पिता ने बताया था कि टिकट के लिए करीबन छह करोड़ रुपए दे रहे हैं, जो सीधा अरविंद केजरीवाल और गोपाल राय को दिया जाना है। मेरे पास ठोस सबूत है कि उन्होंने टिकट के लिए पैसे का भुगतान किया है। आपको बता दें कि बलबीर जाखड़ के सामने पश्चिमी दिल्ली से कांग्रेस के टिकट का महाबल मिश्र चुनाव लड़ रहे हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के प्रवेश वार्ता के लिए मैदान में उतरा है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है छत्तीसगढ़ से। सुकमा में नक्सलियों ने दिया लैंडमाइन ब्लास्ट को अंजाम, दो जवान घायल। जी हाँ दोस्तों, छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले के सटे समवर्ती राज्य उड़ीसा के मलकानगिरी जिले में लैंडमाइन ब्लास्ट हुआ है। इस ब्लास्ट में एमओडी के दो जवान घायल हो गए। जानकारी के मुताबिक मलकानगिरी इलाके में इस ब्लास्ट को नक्सलवादियों ने अंजाम दिया है। सुकमा में नक्सलियों द्वारा अंजाम दिए गए इस ब्लास्ट के बाद अधिकारी सतर्क हो गए हैं। नक्सलियों को पकड़ने के लिए पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है सिद्धू के बयान पर बीजेपी का पलटवार, कहा मोदी काले हैं तो क्या हुआ, हिंदुस्तान के रखवाले हैं। जी हाँ दोस्तों, बीजेपी ने कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू के काले अंग्रेज वाले बयान पर जबरदस्त पलटवार किया है। बीजेपी ने सिद्धू के बयान पर पलटवार करते हुए आरोप लगाया है कि सिद्धू ने सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी को ही नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान को काला अंग्रेज कहा है। बीजेपी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए संबित पात्रा ने कहा है कि मोदी काले हैं तो क्या हुआ, हिंदुस्तान के रखवाले हैं। इस दौरान उन्होंने सोनिया गांधी के रंग को लेकर के भी तंज कसा। जी हां दोस्तों, संबित पात्रा ने कहा उन्नीस सौ चौरासी सिख दंगों पर सिद्धू कुछ नहीं बोलते। उन्होंने कहा है कि मोदी जी अंग्रेज है और सोनिया गांधी हिंदुस्तानी है, ये कैसा न्याय है। मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ, गरीबों के रखवाले हैं, हिंदुस्तान के रखवाले हैं। इस दौरान संबित पात्रा ने कहा है कि गोरे रंग पर इतना गुमान कर ये इटालियन रंग 23 मई को आएगा। उन्होंने कहा है कि सिद्धू ने कहा है कि मोदी जी उस नई नवेली दुल्हन की तरह है जो रोटी कम बोलती है और चूड़ियां ज्यादा खनकाती है। इस सभी वाक्य पर सिद्धू जी ने कांग्रेस की मानसिकता को दिखाया है कि कांग्रेस पार्टी रेपिस्ट भी है और सेक्सिस्ट भी। आपको बता दें कि इंदौर में कल कांग्रेस उम्मीदवार के लिए चुनाव प्रचार करने पहुंचे नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा था कि मैं चौकीदारों को रोकने आया हूं और मोदी को ठोकने आया हूं। राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, तीन मोदी भाग, चौथा मोदी झूठ। और उन्होंने कहा कि मैंने फिल्मी देखी है कि एक कुली नंबर वन, बीबी नंबर वन और अगली फिल्म आ रही है वो है फेंकू नंबर वन और झूठा नंबर वन। सिद्धू यही नहीं रुके, उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने अंग्रेजों को देश से भगाया था और इस दौरान इंदौर वाले तुम काले अंग्रेजों को इस देश की निजात जरूर दिलाओगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, राहुल गांधी बोले सिर्फ कांग्रेस नहीं बल्कि देश की जनता की लड़ाई आरएसएस बीजेपी से है। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 की सरगर्मियों के बीच कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने बातचीत करते हुए कहा कि जो विचारधारा देश में नफरत फैला रही है और संविधान पर आक्रमण कर रही है, हमारी लड़ाई उनसे है। जो आरएसएस के विचारधारा है उस देश की एक गठबंधन को चलाना चाहिए, उससे लड़ाई है। राहुल गांधी ने कहा है कि सिर्फ कांग्रेस को नहीं बल्कि देश की जनता को लगता है कि हमारी लड़ाई आरएसएस और बीजेपी से है। मैं जहां जाता हूं वहां यह बात सामने आती है कि युवा, किसान, मजदूर और सभी लोग परेशान। राहुल गांधी ने कहा है कि इस देश में जो भी हुआ है वह प्यार की भावना की वजह से हुआ है। उन्होंने कहा है कि मोदी जी मैं, मैं कोई निजी कार्यक्रम से नहीं मिलता हूं, लेकिन वे ढंग के रिस्पॉन्स नहीं करते, उनका मेरे प्रति व्यक्तिगत द्वेष है। राहुल गांधी ने कहा है कि पांच वर्ष पहले लोग कहते थे कि नरेंद्र मोदी से लड़े कौन, उससे लड़ाई कौन लड़ी, यह कोई आसान काम नहीं था, लेकिन हम हर वजह से लड़े, संसद में भी और सड़क पर भी। राहुल गांधी ने कहा है कि जब हमारी सरकार थी तो मैंने डॉक्टर मनमोहन सिंह को वादा को पूरा किया कि मैं सरकार के दखल नहीं दूंगा। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि मैंने पहले ही आश्वस्त कर दिया है कि मैं कांग्रेस को मजबूत करूंगा, मगर सरकार में काम नहीं करूंगा। उन्होंने कहा है कि 23 मई को जो जनता तय करेगी मेरी भूमिका क्या हो वही करूंगा, मैं कोई फैसला नहीं करूंगा। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी ने कहा कि जब उनके परिवार पर व्यक्तिगत हमले के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि मैं अपने पिता, दादा और दादी की सच्चाई जानता हूं, इसीलिए कोई कुछ कहे मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह द्वारा नामदार के संबंध पर कहा गया कि 23 मई को सब तय हो जाएगा। राहुल गांधी ने कहा है कि बीजेपी न तो अपने वादे को बात करती है और न ही भविष्य की। प्रधानमंत्री मोदी का समय खत्म हो गया है। मैं चाहता हूं कि जब किसान के घर जाऊं तो उनकी आवाज बनूं। उन्होंने कहा है कि 2 या 3% लोग साफ फायदा उठा रहे हैं, यह चिंता का विषय है। राहुल गांधी ने कहा है कि मैंने मोदी जी से कहा था कि आप 3 घंटे सोते हैं, आइए मैं आपसे बहस करने के लिए तैयार हूं, लेकिन वे सामने आते ही नहीं। राहुल गांधी ने अपनी डिग्री के सवाल पर कहा है कि मेरे पास एमफिल की डिग्री है, जब चाहे तब दिखा सकता हूं। हम रणनीति में विश्वास रखते हैं। जम्मू कश्मीर का उदाहरण देते हुए राहुल गांधी ने कहा है कि हमने रणनीति तरीके से काम किया है, हर बात जनता को बताई नहीं जाती, हमने सोच समझकर काम किया है। मनमोहन सिंह ने जो काम किया 90 दशक में किया और उसके बाद किया, उसी से देश आगे पहुंचा है। भाषण से काम नहीं चलता है। ईवीएम के मुद्दे पर राहुल गांधी ने कहा है कि ये देखना चुनाव आयोग का काम है, हालांकि मुझे चुनाव आयोग की भूमिका निष्पक्ष नहीं लगती। पीएम कुछ तो बोले, उस पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं होती। राहुल गांधी ने कहा है कि इस बार जानबूझकर चुनाव की तारीख इस तरीके से तय की गई कि भाजपा को फायदा हो। राहुल गांधी ने कहा है कि सैम पित्रोदा ने बिल्कुल गलत कहा, मैंने उन्हें कहा कि ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। उन्नीस सौ चौरासी के दंगे में जो लोग शामिल थे उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। राहुल गांधी ने कहा कि उन्नीस सौ चौरासी के दंगे को लेकर के कोई डिबेट नहीं है, वह एक भयंकर ट्रेजेडी थी। उन्नीस दंगे में जो भी आरोपी है उन्हें बुक किया जाना चाहिए। राहुल गांधी ने कहा है कि हमारी कोशिश है कि एक साल में 22 लाख सरकारी नौकरी देंगे। हमारी पूरी कोशिश होगी कि हेल्थ केयर के बजट बनाएंगे। बगैर पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम और एजुकेशन सिस्टम के काम नहीं चलता है। हेल्थ केयर और एजुकेशन में सरकार की भूमिका बढ़नी चाहिए। हम 2019 के संस्था बनाना चाहते हैं। राहुल गांधी ने कहा है कि पिछले पांच वर्ष में विपक्ष को मीडिया के फेयर स्केप नहीं मिला। मीडिया को लेकर के एक ट्रायल्स बनाने की जरूरत है। रफाल के अगर कानून तोड़ा है तो जांच होनी चाहिए। रफाल मुद्दे को मीडिया उठाते ही नहीं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने हमने उठाया। फ्रांस के राष्ट्रपति ने कहा है कि लेकिन सरकार का पूरा दबाव था, लेकिन दबाव के बावजूद कांग्रेस खड़ी रही। कांग्रेस ने कहा है कि मैं सबसे सीखता हूं, नरेंद्र मोदी और आरएसएस से भी। किसी भी लतीफे और मीम में कोई फर्क नहीं मिलता है। राहुल गांधी ने कहा है कि हम वैसा काम नहीं करते जो मोदी जी करते हैं। अगर कहीं कानून तोड़ा है तो कानून उसका काम करेगा। चार सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा है कि मैंने अपना काम नहीं कर दिया, हम उसी शक्ति से लड़ रहे हैं जो काम नहीं कर दे रहे हैं। मायावती के हमले पर राहुल गांधी ने कहा है कि मुझे मायावती जी देश के एक सिंबल हैं, कांग्रेस ने नहीं बीएसपी के, उन्होंने देश के एक संदेश दिया है। मैं उनका आदर करता हूं, सम्मान करता हूं, उन्हें प्यार करता हूं।